आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर द्वारा आदर्श विद्या मंदिर में पढ़ने वाले भैया बहनों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। आज के इस वीडियो में मैं आपको विषय विज्ञान कक्षा दसवीं पार्ट एक का दूसरा वीडियो यानी दूसरा भाग का पर अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है जल। अपन सामान्य जानते ही हैं या पूर्व वीडियो में अपन ने पढ़ा कि भोजन के घटक, जिसमें जल भी एक घटक है। जल एक प्राकृतिक संसाधन है, जिसका सूत्र यानी अणुसूत्र H2O है। जल दो हाइड्रोजन परमाणु और एक ऑक्सीजन परमाणु से मिलकर बनता है। यानी हाइड्रोजन के चार परमाणु, ऑक्सीजन के दो परमाणु जब मिलकर दो जल के अणु बनते हैं। जल तीनों अवस्थाओं में मिलता है, ठोस, द्रव और गैस। जल है तो कल है, स्वच्छ जल है तो स्वस्थ कल है। यानी आज साफ पानी पिएंगे तो कल बीमार नहीं होंगे, स्वस्थ रहेंगे। जल ही जीवन का आधार है, जल है तो कल है। 22 मार्च विश्व जल संरक्षण दिवस मनाते हैं ताकि जल का दुरुपयोग नहीं हो, जल का किसी न किसी रूप में स्टोर करें, संरक्षण करें, अपव्यय न करें। जैसा स्क्रीन पर चित्र में दिखाया गया है कि एक पृथ्वी या ग्लोब का चित्र है, उसमें एक नल लगा हुआ है, पानी व्यर्थ जा रहा है। पूरे विश्व में सभी देशों के लोग यदि इस पानी का वेस्ट ये ज़्यादा करेंगे तो कल के लिए चिंता बढ़ेगी। कल ज़िंदा रहना है तो आज जल की बचत करनी है। तो जल का अपव्यय बिल्कुल नहीं करें, इसका विशेष ध्यान रहें। जल है तो कल है। जल स्रोत, जैसा कि स्क्रीन में दो चित्रण सोर्स ऑफ़ वाटर दिखा रहा है, नदियाँ हैं, झरने हैं, लेकिन झीलें भी है, भूमिगत कुएँ भी है, नलकूप भी है, नहरें भी है, ये सारे जल के स्रोत हैं। इन सब में जल वर्षा से ही आता है। जल चक्र के माध्यम से पानी समुद्र में सर्वाधिक मात्रा में भूमि के एक तिहाई भाग पर यानी कि सत्तर इकहत्तर प्रतिशत भूभाग पर पानी है, धरा तो केवल उनतीस प्रतिशत ही है। तो पृथ्वी पर सर्वाधिक भूभाग पर जल ही पड़ा है समुद्र में, लेकिन सारा पानी समुद्र का उपयोग में नहीं आ पाता है। जल चक्र में केवल दो परसेंट पानी घूमता है, वर्षा होती है, वापस नली, झीलों, तालाबों में होता हुआ समुद्र में जाता है और वही पानी उपयोग में लेते हैं इसी जल स्रोतों के माध्यम से। जल की भूमिका अपने शरीर के अंदर उपापचयी क्रियाएँ जल के माध्यम से ही पूर्ण होती है। जल के माध्यम से शरीर में जो भोजन किया है उस भोजन को शरीर के भिन्न भिन्न अंगों के जल के माध्यम से ही संचरण होता है। उपापचयी क्रियाएँ कार्य करती है, उसमें जल चाहिए। जिस प्रकार भिन्न भिन्न प्रकार के औद्योगिक उत्पादों में जल का उपयोग करता है, वैसे ही अपने शरीर के में ही जल का सर्वाधिक उपयोग किया जाता है। शरीर में परिवहन, एक स्थान से कोई पदार्थ को भिन्न भिन्न स्थानों पर ले जाना है। जैसे अपने भोजन करते हैं, मुख है, मुख से आगे के अंगों में ग्रास नली से आमाशय, आमाशय छोटी आंत, बड़ी आंत और मल द्वार से शरीर से बाहर निकाला, उसमें भी परिवहन में रक्त के साथ भी काम करता है। जल आवश्यक है। उत्सर्जन पदार्थों को बाहर निकालने में भी जल का मुख्य योगदान रहता है। ऊष्मा वितरण, शरीर में किसी एक भाग में ऊष्मा अधिक है, उस ऊष्मा को कम करना। जैसे आपको गर्मी महसूस हो रही, ठंडा पानी पीते हैं तो ऊष्मा वितरण में भी उपयोग है। रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में भी जल आवश्यक है, यानी जल अपने शरीर में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। तो सामान्य अपन पानी पीते हैं, उसके किस प्रकार के गुण होने चाहिए, वो कैसा होना चाहिए। तो सामान्य पीने योग्य पानी जो होता है, उस पानी का रंग नहीं होना चाहिए। रंगहीन, गंधहीन, पारदर्शी, स्वच्छ, निर्मल जल होना चाहिए, वही पानी पीने योग्य होता है। जब किसी गिलास में पानी लेते हैं तो पारदर्शी दिखना चाहिए। यदि कांच के गिलास में यदि पानी लेकर देखें तो एक पार से दूसरे पार तक देखने पर जल पारदर्शी होना चाहिए, वही पानी पीने योग्य। अब उसमें देखते हैं तो किसी प्रकार के कण दिखाई देते हैं छोटे मोटे, तो वो पानी पीने योग्य नहीं है। जल का पीएच मान सात होता है। सोरेनसन ने किसी भी पदार्थ में उपस्थित हाइड्रोजन की सांद्रता को मापने के लिए एक स्केल विकसित किया गया था, जिसको पीएच स्केल कहते हैं। उसके पाठ्यांक के अनुसार जल का पाठ्यांक भी सात हो तो वो पानी आसुत जल है, उसको ही पीने योग्य माना गया है। जल में आँखों से देखने वाले कोई कण दिखाई नहीं देने चाहिए, कोई वनस्पति कण दिखाई नहीं देना चाहिए, कोई उसमें सूक्ष्म जीव नहीं हो, वही पानी पीने योग्य होता है। जल में पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन घुली हो, पानी में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन दो गैसों से जल का निर्माण होता है। तो जल के अंदर पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन हो, वो पानी ही पीने योग्य होता है। पर्याप्त पानी पीने से लाभ, व्यक्ति को प्रतिदिन कम से कम 10 गिलास पानी पीना ही चाहिए, तो शरीर में उपापचयी क्रियाओं द्वारा बनने वाले जहरीले पदार्थ बाहर निकालने में काम करता है। शरीर को रोग मुक्त करता है। शरीर में सुस्ती और ऊर्जा बनी रहती है। शरीर में थकान नहीं रहती है। शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, जिससे बीमारी होने का खतरा भी कम रहता है। यदि कोई व्यक्ति पर्याप्त मात्रा में पानी पीता रहे तो उसमें किसी प्रकार का कोई जहरीला पदार्थ नहीं बनेगा। यदि बन ही जाता है तो शरीर के साथ अपशिष्ट पदार्थों से शरीर से बाहर निकलता है। पसीने के रूप में निकल जाएगा, पेशाब के रूप में निकल जाएगा, और शंका जैसे अपन लेटरिन में या मल के रूप में वो बाहर निकल जाता है। शरीर को रोग मुक्त हो जाना है पर्याप्त मात्रा में पानी। सामान्य आप देखा होगा, डॉक्टर की सलाह लेने पर जाते हैं तो डॉक्टर अधिकांश यही कहते हैं कि ज़्यादा पानी पीना। किसी व्यक्ति को पथरी हो गई तो कहेगा, ज़्यादा पानी पिए। किसी गर्मी ज़्यादा होनी है, पाचन क्रिया सही नहीं हो रही है, कब्जी हो रही है तो ऐसे व्यक्तियों को सामान्य अक्सर डॉक्टर कहते हैं ज़्यादा पानी पीना। यदि ज़्यादा पानी पीता है व्यक्ति तो तो वो पर्याप्त पानी आएगा। नहीं तो कम पीता है तो पूर्ति नहीं हो पाती है। पूर्ति नहीं हो पाती है तो शरीर में थकान भी रहती है। पर्याप्त नहीं होती, शरीर में सुस्ती बनी रहती है। ऊर्जा एक स्थान से दूसरे स्थान तक खून के माध्यम जाती है और खून में अधिकांश प्लाज्मा में पानी ही होता है। शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, जिससे बीमारियाँ होने का खतरा भी नहीं रहता है। शरीर के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में भी जल का उपयोग अधिक रहता है। शरीर में चर्बी जमा नहीं होती, जिससे व्यक्ति को मोटापा नहीं बनता है। मोटापे व्यक्ति जो अधिकांश है, उन व्यक्तियों को सामान्यतः गुनगुना पानी सुबह उठते ही एक ग्लास या एक लोटा पानी पी लें तो शरीर के अंदर चर्बी जमा होती है, वो भी धीरे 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 कम हो जाती है। शरीर में एलर्जी होने की संभावना भी नहीं रहती, क्योंकि एलर्जी के जो कण है या कणिकाएँ हैं, जब डब्ल्यूबीसी में विभिन्न प्रकार की कणिकाएँ जो अध्याय दो में अपन अध्ययन करेंगे आगे, ये एलर्जी के कुछ कण डब्ल्यूबीसी में बनते हैं, वो जल के साथ घुलकर शरीर से बाहर आ जाते हैं, क्योंकि वो कोई काम के नहीं होते, एलर्जी उत्पन्न करते हैं। वो भी पर्याप्त पानी पीता है कोई व्यक्ति तो इनकी संभावना भी कम हो जाती है। शरीर में पर्याप्त पानी पीने से सर्दी जुकाम होने की संभावना भी नहीं रहती। सामान्यतः अपन देखो गर्मी के दिनों में लू लगने की संभावना रहती है और वो पश्चिमी राजस्थान में विशेष रूप से है। तो पश्चिमी राजस्थान के लोग यदि पर्याप्त मात्रा में पानी पीते रहे, बार बार पानी पिए गर्मी के दिनों में, तो लू लगने की संभावना भी नहीं रहती है, क्योंकि शरीर में सर्दी जुकाम शरीर के टेम्परेचर में परिवर्तन होने के कारण होता है और पर्याप्त पानी पीने से शरीर में शरीर का जो निर्धारित टेम्परेचर है सैंतीस डिग्री सेल्सियस वो बना रहे और जब ऊपर नीचे नहीं होता लू की संभावना भी नहीं रहती है। जल के उपयोग। सामान्यतः अपना जल पीने में उपयोग करते हैं, भोजन बनाने में भी करते हैं, नहाने, बर्तन धोने, कपड़े धोने और कृषि कार्यों में, जैसे कृषि उत्पाद फ़सल को पकाने में सिंचाई करते हैं तो कृषि कार्य में जल का उपयोग होता ही है। औद्योगिक फैक्ट्रियों में भी उत्पाद बनाने में भी जल का सर्वाधिक उपयोग होता है। जैसे आपने देखा होगा, कपड़े धोने में, रंगाई सफ़ाई में भी जल का बहुत अधिक उपयोग होता है और वही जल जब फैक्ट्रियों से कपड़े धुलने के बाद नदी नालों में जाता है तो प्रदूषण का कारण भी हो जाता है, जल प्रदूषित हो जाता है। लेकिन जल का उपयोग अपन सामान्य जीवन में पीने में पहले प्रमुखता है और फिर कृषि और औद्योगिक में है तो ही। साथ साथ में अपन ऊर्जा प्राप्त करेंगे तो भोज्य पदार्थों से तो भोजन बनाने में भी जल का उपयोग सर्वाधिक किया जाता है। दूषित जल के दुष्प्रभाव। यदि पानी के अंदर अवांछित पदार्थ कुछ मिल जाए तो जल दूषित हो जाता है। इस दूषित जल से पीने से बीमारियाँ होती है, जैसे विषाणु जनित जीवाणु जनित प्रोटोजोआ जनित कृमि प्रमुख होते हैं। दूषित जल यानी पीने से हैजा, पेचिश, हेपेटाइटिस, फ्लू, कॉलेरा, टाइफाइड और पीलिया जैसी बीमारियाँ प्रमुख होती है। पुराने जमाने में दूषित जल पीते थे। विभिन्न प्रकार के जल स्रोत नहीं थे, ट्यूबवेल, कुएँ इत्यादि नहीं थे, नहरें नहीं थी। तो बरसाती पानी जब नाड़ियों में इकट्ठा होता था, बावड़ियों में इकट्ठा होता था, वो बावड़ियों में पड़ा पानी व्यक्ति पीता था, जिससे दूषित जल से एक नारू रोग होता था। वर्तमान में नारू रोग नहीं है। सरकार ने 2000 सन में उन्मूलन कर दिया, इसको पूरी तरह से खत्म कर दिया। तो ये जो नारू रोग था, इसका एक कृमि कीड़ा है, जिसका रोग उत्पन्न करने वाला है तो उसके रोगजनक कहेंगे। तो रोग उत्पन्न करने वाला ड्रेकनकुलस मेडिनेसिस ड्रेकनकुलस मेडिनेसिस। ये जो कीड़ा उस गंदे पानी में होता था, लोग ना तो छानते थे, ना उबालते थे, जिससे वो पानी पी लेते थे। सामान्यतः नदी नालों में जिस तरह से पानी बहता गंदा या नाड़ियों में पड़ा रहता है अधिक दिनों तक, वो पानी आसपास के क्षेत्र में ढलान भाग से नाड़ियों में आ जाता है तो आसपास के क्षेत्र में मल मूत्र त्यागते हैं, पशु त्यागते हैं या अन्य जानवर जब त्यागते हैं तो उसको पानी के साथ घुलकर नदी नाला में आ जाता है, उससे नाड़ियों में आ जाता है। वो नाड़ियों में पड़ा पानी में भिन्न भिन्न प्रकार के जीवाणु उत्पन्न हो जाते हैं, जिसके कारण ये रोग उत्पन्न। उसके अंदर यदि ड्रैगनकुलस मेडिनेसिस कीड़ा है, कृमि है, जिसके कारण नारू रोग हो जाता था। आज वर्तमान में इसका उन्मूलन कर लिया गया है तो ये रोग नहीं है। तो दूषित जल पीने से भिन्न भिन्न प्रकार की बीमारियाँ हो जाती है। तो इस प्रकार के जल पीने से भिन्न भिन्न प्रकार के रोग होते हैं तो अपन उनका बचाव कैसे कर सकते हैं? तो सामान्य पानी पीने का उपयोग कर रहे हैं, उस पानी को छान कर उबाल कर फिर ठंडा करके पीना चाहिए। छानना सामान्य, कभी टाँके का पानी भी उपयोग लेते हैं तो पहले छानना है। यदि उसको गंदा लग रहा है तो उबालना, फिर छानना और फिर ठंडा करके पीना चाहिए। नदियों के आसपास, तालाबों के आसपास, झीलों के आसपास जो जल जल स्रोत है उनके आसपास कपड़े धोना, नहाना नहीं चाहिए, क्योंकि इस गंदगी होती है, वो गंदगी जब पानी में जाती है पानी लोग पी देंगे, तो जिनके कारण भी जल जनित रोगों से बचाव किया जा सकता है। जल स्रोतों की समय समय पर सफ़ाई। आपने देखा होगा बड़े बड़े टैंक जैसे रेलवे टैंक है या बड़े सार्वजनिक स्थान है, उनके टांके बने हुए हैं या जल स्रोत टंकी बनी हुई है, उस टंकी पर आपने देखा होगा कि सफ़ाई करने की दिनांक। तो जल स्रोतों को समय समय पर सफ़ाई करनी चाहिए, जिसके कारण जल जनित रोगों से बचाव किया जा सकता है। आज की इस वीडियो से आपने जो अध्ययन किया है उसके कुछ गृह कार्य स्क्रीन पर दिखाया गया है मैंने, और इसको देखकर आप अपने गृह कार्य का नोट कर सकते हो और गृह कार्य आपको अभ्यास पुस्तिका में करना है। नारू रोग के रोगजनक का नाम लिखिए। नारू रोग के रोगजनक का नाम लिखिए। दूषित जल पीने से कौन कौन से रोग होते हैं? आज की वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। अगले वीडियो में इस पार्ट का, यानी पहले पार्ट का तीसरा वीडियो ज़रूर देखें। धन्यवाद।